हाय फ्रेंड्स, मैं रितु नागपाल। देखिए आज आपके लिए जो है एक इस तरीके से knitting में आप flower, आपने देखा होगा आप क्रोशिया में जनरली बनाते हैं, पर knitting में इस तरीके का फूल flower किस तरीके से बना सकते हैं और अपने बच्चों के स्वेटर्स पे या इससे भी आप जो है अलग अलग फ्लावर्स बना के जोड़ के टेबल क्लॉथ या कुछ भी बना सकते हैं। ऐसे जो आपके पास अलग अलग वूल्स बच जाते हैं उनसे भी आप इस तरीके से कर सकते हैं। देखिएगा इस तरीके का ये है, बहुत ही खूबसूरत सा लग रहा है। देखेंगे आप, ये देखिए, और इसका बैक साइड आप इस तरीके से ये अलग अलग बना के एक दूसरे के साथ ज्वाइन करके इसका जो है मैट बना सकते हैं या आसन बना सकते हैं बैठने के लिए, या फिर आपके जो ड्रेसिंग टेबल्स होते हैं उनके लिए बना सकते हैं, बिछाने के लिए। देखेंगे इस तरीके। तो चलिए दिखाती हूँ किस तरीके से इसे बनाएंगे इस, इस फूल को हम। अब देखिए इस फूल को बनाने के लिए मैंने जो है इसमें सिक्सटी स्टिचेस डा-, सिक्सटी वन स्टिचेस डाले हैं। आप छोटा बड़ा अपने हिसाब से कर सकते हैं। ये मैंने सिक्सटी वन स्टिचेस डाले हैं इस तरीके से। सिंगल वूल में स्टिच डाले हैं, डबल नहीं की है वूल। सिंगल वूल में सिक्सटी वन स्टिच डालने के बाद एक लाइन पूरी सीधी की है। ये देखेंगे आप, ये एक लाइन पूरी सीधी की है। अब इसके बाद एक लाइन सीधी, एक लाइन उल्टी, एक लाइन सीधी, इस तरीके से आपने करना है। तो अब ये एक लाइन हमने यहाँ से पहले जो है सीधी की, इसके बाद यहाँ से भी मैंने जो है ये लाइन पूरी सीधी की है। अब यहाँ से मैं ये लाइन उल्टी करूँगी। तो यानी कि चार या छः लाइनें आपने अब एक सीधी एक उल्टी की बनानी है। बॉर्डर डा-, फंदे डालने के बाद जस्ट एक लाइन सीधी करनी है, उसके बाद हम एक लाइन सीधी एक लाइन उल्टी इस तरीके से करेंगे। देखेंगे अब ये आप चार या छः लाइनें, जितना बड़ा आपने फूल रखना हो, flower रखना हो, उतना बड़ा कीजिएगा। एक लाइन उल्टी हो गई, अगेन एक लाइन ऐसे सीधी यहाँ से इस तरीके से ये, तो यानी कि एक लाइन सीधी एक लाइन उल्टी, चार या छह लाइनें जितनी भी आपको चाहिए। देखेंगे आप सिर्फ पहली लाइन सीधी बनाई है जो फंदे डालने के बाद, उसके बाद एक लाइन उल्टी एक लाइन सीधी इस तरीके से करनी है। चाहे चार लाइन चाहे छह लाइन, वो आप अपने हिसाब से बड़ा या छोटा कर सकते हैं। अभी मैं इसमें दो लाइनें और करूंगी, ये एक सीधी हो गई, फिर इसके बाद उल्टी हो गई, और उसके बाद दिखाती हूँ आपको कि फूल का हम इस तरीके का शेप कैसे देंगे इसमें। ये देखिएगा इस तरीके से चार लाइनें की है, आप चाहे तो इसे छह लाइनें भी कर सकती हैं। अब देखिए करेंगे कैसे, आप जो ये शेप देनी है बेसिकली आप ये देखेंगे इस flower की जो शेप देनी है कैसे देंगे। पहला फंदा तो उतारेंगे, अब यहाँ से हमने फंदे बंद करने हैं। देखिए ये बनाया, ये बनाया, ये वाला फंदा इसके ऊपर से आपने उतार दिया, ये पहला फंदा नहीं, सेकंड वाला, एक दो तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। आप चाहें इसे आठ भी कर सकते हैं, दस भी कर सकते हैं, ये आप अपने हिसाब से गैप देख लीजिएगा। अब यहाँ से ये वाला फंदा नहीं बंद करूँगी, इसे यहीं रहने दूंगी, यहाँ से फिर से बंद करूँगी। देखिए ये बनाया, फिर ये बनाया और ये वाला उतारा, तो ये वाला फंदा मैंने बंद नहीं किया। फिर यहाँ से नौ फंदे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। ये देखिए अगेन ये वाला फंदा नहीं करूंगी, यहाँ से नौ करूंगी। तो ये पूरे आपने ऐसे ही करनी है। ये बनाया, फिर ये बनाया, इस वाले को उतारा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। देखिए फिर से ये वाला फंदा नहीं करूंगी, यहाँ से करूंगी ऐसे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। फिर यहाँ छोड़ा, फिर यहाँ से करूंगी, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। फिर ये वाला फंदा छोड़ूंगी यहाँ से, एक, दो, तीन, चार, पाँच, सात, आठ, ये देखेंगे। अब यहाँ पे मैंने लास्ट में आठ, आठ और एक नौ पूरे हो गए। देखिए ये देखिए ये पूरे नौ फंदे हो गए। अभी आपका इस तरीके से आया, देखिए ये। अब यहीं पे ये धागा कटेगा और इनके उसमें जो है सुई से हम ये धागा डालेंगे। ये डाला आपने। अब करना क्या है देखेगा, ये जो यहाँ से फंदे हैं, ये सुई है, यहाँ से ये फंदों में से आप इसमें डालेंगे। ये एक देखेंगे, ये दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। इसमें डाला, सिलाई को निकाल लीजिए और इसको खींच लीजिए। खींचना है, इसे सीधा करके ये खींचेगा। ये देखिए, ये धागा, ये देखिए धागा खींच लिया आपने। ये एक बार और डालेंगे आप इसमें और फिर से इसे हम जो है खींचेंगे। अब यहाँ से आया है, देखिए यहाँ से फिर से इस फंदे पे, फिर इस पे, फिर इस पे, इस पे और ये और ये और ये लास्ट। ये देखिए फिर से डाला मैंने उसी पे और घुमा दिया इसे आपने ऐसे। ये देखिए ऐसे आया। चाहे तो आप थोड़ा सा ढीला भी इसे रख सकते हैं इस तरीके से ऐसे, और टाइट रखना चाहें तो टाइट भी रख सकते हैं। ये देखिए अब देखिए जब आपने इसे डबल बार इस तरीके से यहाँ पे कर लिया तो यहीं पे आप इसे नीचे करके बंद कर दीजिएगा ऐसे, यहीं पे ये इस तरीके से यहीं पे आपने यहीं पे बंद करना है इसे। ये देखिएगा इस तरीके से यहीं पे बंद कर लिया। अब जो ये पोर्शन है, ये हमारा ये धागा छूटा हुआ है, यहाँ सिर्फ हमने ये ऊपर का पोर्शन सिलना है और कुछ नहीं करना है। तो ऑलरेडी धागा मैंने यहाँ पे रखा हुआ था क्योंकि फिर ये किसी और के साथ जैसे सिलना है उसके लिए ये ये खुला ही रहने देना है। यहाँ पे सिर्फ टिप इसकी सिलनी है इसके साथ। ये ये जो टिप है आपकी इसकी, ये लेंगे और ये लेंगे, बस सिर्फ टिप सिलनी है, बीच का हिस्सा हम नहीं सिलेंगे। ये ये देखिए ये तो आपका ये फूल जो है तैयार हो जाएगा। अब आप ये धागा इसी रख सकते हैं जैसे आपको किसी और के साथ सिलना हो इसे, या किसी और में सिलना है। तो देखिएगा इस तरीके से, ये देखिए कितना सुंदर सा फूल बना है, ये देखेंगे। ये मैंने बड़ा बनाया है 61 स्टिचेस का, और जो ये मैंने दिखाया आपको ये मैंने 50 स्टिचेस का बनाया है। नॉर्मल वूल है, ये थोड़ी थिक वूल है तो इसलिए इससे इतना बड़ा और ऐसा बन गया। आप नॉर्मल वूल से 50 स्टिचेस डाल के इस तरीके से इतना छोटा छोटा बना के, कॉटन थ्रेड से भी बना के उसे भी जोड़ के आप कुछ भी इसमें waste wool से बना सकते हैं। जैसे थोड़ी थोड़ी सी वूल जो बच जाती है उसे ये देखेंगे। तो इस तरीके से करके आप फिर इनको आपस में ऐसे रख के सुई से या क्रोशा से जोड़ सकते हैं। तो चलिए फिर बनाइए और शेयर ज़रूर कीजिएगा सबके साथ। Thank you.